जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, सावन माह की पूर्णिमा तिथि को रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है और इस बार रक्षाबंधन की तारीख को लेकर कुछ उलझन की स्थिति बनी हुई है। इस बार रक्षाबंधन के दिन यानी कि सावन पूर्णिमा के दिन तिथि की शुरुआत होते ही भद्रा काल भी शुरू हो रहा है और ऐसी स्थिति में राखी का त्यौहार 30 अगस्त को होगा या फिर 31 अगस्त को, इसे लेकर लोगों में काफ़ी कन्फ्यूजन बना हुआ है। कुछ जगह लोग 30 अगस्त को राखी मनाने की बात कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोग 31 अगस्त को भी रक्षाबंधन का त्यौहार मना रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इस बार पूर्णिमा तिथि भी दो दिन पड़ रही है और इस बार रक्षाबंधन पर पूरा दिन भद्रा का साया भी रहेगा और हमारे शास्त्रों के अनुसार भद्रा काल में रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना वर्जित होता है। आपको बता दें कि भद्रा काल में राखी नहीं बांधनी चाहिए, वरना भाई और बहन दोनों के घर में परेशानियां आनी शुरू हो जाती हैं। इसीलिए हमेशा शुभ मुहूर्त में ही राखी बांधनी चाहिए। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि आखिर किस तारीख को रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना श्रेष्ठ रहेगा, 30 अगस्त को या फिर 31 अगस्त को। और साथ ही आपको भद्रा काल का सही समय भी बताऊंगी कि ऐसा कौन सा समय है जिस समय आपको भूल कर भी राखी नहीं बांधनी चाहिए। साथ ही हम आपको राखी बांधने का शुभ मुहूर्त भी बताएंगे कि कौन से शुभ मुहूर्त में आपको अपने भाई को राखी बांधनी चाहिए। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में रक्षाबंधन के पर्व का विशेष महत्व है। रक्षाबंधन भाई बहन के प्रेम और स्नेह का प्रतीक होता है। इस त्यौहार पर बहनें अपने भाई के माथे पर टीका और आरती करके उनकी कलाई में राखी बांधती हैं और राखी बांधते समय बहनें भगवान से भाइयों की लंबी उम्र और अच्छी सेहत और सुख समृद्धि की प्रार्थना करती हैं। बहन के राखी बांधने के बदले भाई भी तोहफे के साथ-साथ जीवन भर उनकी रक्षा करने का वचन देते हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रक्षाबंधन पर राखी हमेशा शुभ मुहूर्त का विचार करके ही बांधना शुभ होता है। रक्षाबंधन के दिन बहनों को भाइयों की कलाई पर राखी बांधते वक्त भद्रा काल का विशेष ध्यान रखना चाहिए। रक्षाबंधन के दिन भद्रा काल होने पर राखी नहीं बांधी जाती।
भद्रा काल को अशुभ समय माना जाता है। भद्रा काल में किसी भी तरह का शुभ काम करना वर्जित माना जाता है। भद्रा काल में शुभ कार्य को करने से हमेशा असफलता ही मिलती है और इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल का साया मौजूद रहेगा, इसीलिए भद्रा काल के समय आप भाई की कलाई पर गलती से भी राखी ना बांधें। तो आइए जानते हैं कि आखिर इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाया जाएगा और भद्रा काल का समय क्या है और इस बार राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो आपको बता दें कि इस बार पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 30 अगस्त 2023 की सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट पर हो रही है और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 31 अगस्त 2023 की सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर हो जाएगी और पूर्णिमा तिथि की लगते ही भद्रा काल की भी शुरुआत हो रही है। आपको बता दें कि भद्रा काल की शुरुआत 30 अगस्त 2023 की सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट पर हो रही है और भद्रा काल की समाप्ति 30 अगस्त 2023 की रात को नौ बजकर एक मिनट पर होगी। तो इस बार पूरा दिन भद्रा होने के कारण रक्षाबंधन का त्यौहार अगर आप 30 अगस्त को मना रहे हैं तो भद्रा समाप्त होने के बाद ही रात में ही रक्षाबंधन मनाया जाएगा। तो जो लोग 30 अगस्त को रक्षाबंधन का त्यौहार मना रहे हैं तो उनके लिए राखी बांधने का शुभ मुहूर्त 30 अगस्त को रात नौ बजकर एक मिनट के बाद रहेगा। तो दोस्तों, कई लोगों का सवाल है कि क्या 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट से पहले राखी बांध सकते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट पर ही पूर्णिमा तिथि लग रही है, तो आप इससे पहले अपने भाई को राखी ना बांधें। दोस्तों, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि इस बार 30 अगस्त को पूरा दिन भद्रा का साया रहेगा, इसीलिए इस बार भद्रा समाप्त होने के बाद ही रात को ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना शुभ रहेगा। लेकिन बहुत से लोगों के यहाँ ये परंपरा है कि वे सूर्यास्त होने के बाद रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाते हैं। तो यदि आप भी ऐसा मानते हैं कि सूर्यास्त के बाद रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाते हैं तो ऐसी स्थिति में आपको रक्षाबंधन का त्यौहार 31 अगस्त 2023 दिन गुरुवार को मनाना ही श्रेष्ठ रहेगा, क्योंकि इस दिन उदया तिथि में पूर्णिमा तिथि व्याप्त हो रही है। और हमारे हिंदू धर्म में ये परंपरा है कि जब भी कोई तिथि उदया काल में व्याप्त होती है तो वह तिथि पूरा दिन मान्य होती है। और बात करें 31 अगस्त को आप राखी कब बांधेंगे, तो अगर आप पूर्णिमा तिथि समाप्त होने से पहले रक्षाबंधन का त्यौहार मना लेते हैं तो ये शुभ रहेगा। और 31 अगस्त को पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 31 अगस्त 2023 की सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर होगी। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि आप 31 अगस्त को सूर्योदय होने के बाद ही रक्षाबंधन मनाएं और 31 अगस्त को सूर्योदय का समय सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट पर रहेगा।
तो आप 31 अगस्त को सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर सुबह सात बजकर पाँच मिनट के बीच भी अपने भाई को राखी बांधेंगे तो ये सर्वोत्तम रहेगा। हालांकि वैसे आप 31 अगस्त को पूरा दिन रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं, इसमें कोई भी दोष नहीं है। बस आप 31 अगस्त को राहु काल के समय को छोड़कर राखी बांधें, क्योंकि राहु काल अशुभ समय होता है और 31 अगस्त को राहु काल का समय दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, एक बात बता दूं कि जो लोग 31 अगस्त को पूरा दिन राखी बांध रहे हैं, उन्हें पूर्णिमा तिथि समाप्त होने से पहले यानी 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक भगवान को राखी बांधकर उनके समक्ष सभी राखियां रख दें। इससे राखी प्रभु का प्रसाद बन जाएगी और उसके बाद पूरा दिन आप किसी भी समय बहनें अपने भाइयों को राखी बांध सकती हैं। दोस्तों, हो सके तो राखी बांधते तक भाई और बहन दोनों को उपवास रखना चाहिए। रक्षाबंधन के दिन भाई बहन दोनों को स्नान करके हो सके तो नए वस्त्र धारण करने चाहिए या फिर स्वच्छ एवं साफ धुले हुए वस्त्र पहनने चाहिए। इसके बाद पूजा की थाली लगाएं। थाली में आप राखी के साथ रोली, चंदन, अक्षत, मिठाई और फूल आदि रखें। साथ ही एक घी का दीपक भी जलाएं। अब आप सबसे पहले इस थाली को अपने घर के पूजा स्थल पर रखें और भगवान को भी रक्षा सूत्र या मौली अर्पित करें और साथ ही भगवान का आशीर्वाद भी जरूर लें। इसके बाद आप अपने भाई को राखी बांधें। इसके लिए आप सबसे पहले अपने भाई को एक लकड़ी के पट्टे पर बैठाएं। ध्यान रखें कि राखी बांधते वक्त भाई का मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। अब आप अपने भाई को तिलक लगाएं। तिलक लगाते वक्त बहन का मुंह पश्चिम दिशा में होना जरूरी है। इसके बाद भाई के माथे पर अक्षत लगाएं। अब भाई की आरती उतारें और भाई के दाहिने हाथ की कलाई में राखी बांधें। राखी बांधने के बाद अपने भाई का मुंह मीठा अवश्य कराएं। अब राखी बंधवाने के बाद भाई को अपनी बहन के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। साथ ही भाई को कुछ न कुछ उपहार और भेंट भी अपनी बहन को अवश्य देनी चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।